हमने कुछ समय पहले जाना कि सबसे बड़ा अज्ञात है एक साधारण बीज। सब कुछ एक साधारण बीज से शुरू होता है। यह सृष्टि की शुरुआत और अंत है। आखिर इस साधारण बीज में अलग-अलग चरणों या फेजेस में बढ़ने की बुद्धि आती कहां से है और इसका इस विकास में पालन पोषण करता कौन है? जीसस की प्राचीन कथा है, एक बाप अपने तीन बेटों में संपत्ति बांटना चाहता था, लेकिन निश्चय न कर पाता था कि कौन योग्य और कौन सुपात्र है। तीनों ही जुड़वा पैदा हुए थे, इसलिए उम्र से तय न किया जा सकता था। तीनों एक से एक बुद्धिमान थे। तो उसने एक फकीर से सलाह ली और फकीर ने उसे गुर बताया। उसने बेटों से कहा कि मैं तीर्थ यात्रा पर जा रहा हूं और बेटों को उसने कुछ फूलों के बीज दिए और कहा कि संभाल कर रखना, जब मैं लौट आऊं तब मैं तुमसे वापस मांगूंगा। पहले बेटे ने बीजों को लोहे की मजबूत तिजोरी में बंद करके रख दिया और निश्चिंत हो गया, बाप आएगा लौटा देंगे। दूसरे ने सोचा बाजार में बेच देता हूं, बाप जब वापस आएगा बाजार से बीज खरीद कर लौटा देंगे। तीसरे ने सोचा बीज का अर्थ ही होता है होने की संभावना। उसने बीज बो दिए। तीन बरस बाद पिता वापस लौटा। पहले बेटे ने तिजोरी की चाबी दे दी। करीब करीब सभी बीज सड़ चुके थे। ना हवा लगी, ना सूरज की रोशनी लगी और किसी ने बीजों पर ध्यान ही नहीं दिया। तीन वर्ष तक लोहे की तिजोरी में सिर्फ सड़े हुए बीजों की दुर्गंध निकली। दूसरा बेटा भागा बाजार रुपए लेकर बीज खरीद कर ले आया, ठीक उतने ही जितने बाप दे गया था। बाप ने कहा कि तुम थोड़े कुशल हो, परंतु जितना दिया था उतना ही लौटाना भी कोई लौटाना है। बीज का मतलब ही यह है कि जो ज्यादा हो सकता था। तुम पहले से योग्य हो, लेकिन पर्याप्त नहीं। तीसरे बेटे से पूछा कि बीज कहां है? तीसरा बेटा बाप को भवन के पीछे ले गया, जहां सारा बागीचा फूलों और बीजों से भरा था। उसके बेटे ने कहा, ये रहे बीज, मैंने बीज बो दिए थे, अब ये वृक्ष हो गए हैं, इनमें बहुत से बीज लग गए हैं, बहुत फूल लग गए हैं, हजार गुना करके वापस लौटाता हूं। तीसरा बेटा ही बाप की संपत्ति का मालिक हो गया।
तो ये साधारण बीज को पूरी तरह पनपने के लिए प्रकृति और पालन पोषण दोनों की जरूरत होती है और इसमें अनेक निविष्टियां या इनपुट्स सहयोग करते हैं। मिट्टी से लेकर पानी, हवा और सूर्य की गर्मी, बीज से फल तक की क्रिया थोड़ी सी समझ लें तो हम सबके लिए आसानी रहेगी। इसके लिए हम आम मटर या वटाना से शुरू करते हैं। शायद हम सभी ने बचपन में खेल-खेल में या अपनी जिज्ञासा पूरी करने के लिए ये प्रयोग करे होंगे। जब हम मटर के एक दाने को, जो हमारे बीज का प्रतिनिधित्व कर रहा है, मिट्टी में बो देते हैं तो कुछ समय बाद हमें तो दिखाई नहीं देता, लेकिन पतली पतली जड़ें धरती के नीचे विकसित होनी शुरू हो जाती हैं। इसके बाद अंकुरित बीज मिट्टी से बाहर प्रकट होना शुरू होता है, जिसमें एक पतला तना और पत्तियां भी दिखाई देती हैं। अब धरती के नीचे की गतिविधियां जो हमें तो दिखाई नहीं देती, उसमें जड़ें अब मजबूत और शक्तिशाली होनी शुरू हो जाती हैं। पहले तो पतली पतली जड़ें मिट्टी में जहां जगह मिल रही थी वहीं फैल रही थी, लेकिन अब अपना रास्ता खुद बनाने का सामर्थ्य हो गया और इस क्रिया में जो भी अवरोध सामने आते हैं उनको परे धकेलकर जड़ें आगे बढ़ जाती हैं। समय के साथ साथ उस छोटे से नन्हे से बीज से एक झाड़ी या पूरा वृक्ष उगता है और अपने जैसे ही हजारों मटर को जन्म देता है। इसी को अब हम एक वीडियो द्वारा देखेंगे जो एक्सेलरेटेड या त्वरित लैप्स टाइम फोटोग्राफी द्वारा आपके सामने प्रस्तुत है। जो कुछ हमने अभी बताया उसी का प्रत्यक्ष प्रमाण। तो हमें पूरा विश्वास है कि बीज का चमत्कार आपको स्पष्ट हो गया होगा और इसलिए हम अब इसी का सहारा लेकर देखेंगे कि हम मानव भी आखिरकार बीज से ही उत्पन्न हुए हैं। शब्द शायद जरूर अलग हों। तो मानवीय बीज की शुरुआत नर नारी के संभोग से होती है, यह तो आपको शायद मालूम ही होगा।
जहां परिस्थिति के अनुसार नर के स्पर्म या शुक्राणु का मिलन नारी के ओवम या बीजांड से होता है। यहां मानवीय बीज या जाइगोट युग्मनज अस्तित्व में आता है और 280 दिन के उपरांत एम्ब्रियो या भ्रूण से होते हुए पिंड गर्भ या फीटस और प्रकट होता है। प्रकृति का सबसे बड़ा चमत्कार जो हम सबने निजी रूप से या हर परिवार में महसूस किया है। इसको भी पहले की भांति हम एनिमेटेड वीडियो द्वारा समझते हैं। बीज में कुछ बुराई नहीं है, बीज में ही छिपा है फूल, बीज में ही छुपी है सुगंध, बीज में ही छुपा है सौंदर्य। लेकिन छुपा ही ना रह जाए, प्रकट हो, अभिव्यक्ति हो, इसकी जिम्मेदारी किसकी है? बीज रुकेगा तो बीज भी नहीं रह सकेगा, आज नहीं कल राख रह जाएगी। बीज बढ़े तो ही बच सकता है। बीज बड़ा हो, फैले, विराट बने, फूल आए, फल आए, एक बीज में हजार बीज आए तो बीज बचेगा। तुम वह हो ही जो तुम हो सकते हो। अब तो वैज्ञानिक कहते हैं कि आपके शरीर में जो भी प्रकट होता है पूरे जीवन में, वह सब आपके पहले बीज कोश में छिपा होता है। कुछ भी नया घटित नहीं होता। आपकी आंख का रंग, आपके बाल का रंग, आपकी चमड़ी का रंग, आपकी उम्र, आपके व्यक्तित्व में जो जो फलित होगा, वह सब उस बीज में छिपा होता है। वह आप नहीं हैं। उस शरीर की तो लंबी अपनी यात्रा है। आपके माता पिता से आपको मिला है, उनके माता पिता से उन्हें मिला है। लंबी यात्रा है, करोड़ों वर्ष की लंबी यात्रा है। एक छोटे से बीज कोश में इस अस्तित्व की सारी कथा छिपी है। इस नींव और आधार की स्थापना करने के बाद हम यहां से अब शिक्षा को एक नए सिरे से समझेंगे और उसमें उपयोग करेंगे थिंकिंग स्किल्स यानी चिंतन कौशल। धन्यवाद।